हेलो नमस्कार बिग बॉस 16 का फिनाले एक दिन दूर है आज शनिवार का दिन है आज आपको प्रफॉर्मेंसिज देखने को मिलेगी आने वाले ये दो दिन बहुत ही एक आप कहा सकते हैं इमोशनल भरे होने वाले हैं फैंस के लिए भी और बिग बॉस के कंटेस्टन के होगा कि कौन बनने वाला है बिग बॉस का रियल विनर मैं आपको पतादू कि शिव ठागरे की जो फिनाले की दिन प्रफॉर्मेंस होने वाली है उसके कुछ क्लिप सामने आई है जै माभवानी सौंग पे वो जो है डांस करने वाले हैं और अब आपको मैं आज एक अपना में ओपिनिंऊंद देने वाला हूं थे ःपिक बॉस के विनर को लेकर के और कि मेरे हिसाब से किसको वोट जाने वाली है और कौन बनने वाला है बीग बॉस का विनर पहले आगर हम बात कर लें तो सबही की जर्नी काफि繼續 रही है बिग बॉस के घर में और मैक्स की जो हाली म से फबरवरी दस तक आया तो यहां पर अगर हम बात करें तो नंबर वन पर प्रियंका चौधरी है और मेक्स के हिजाब से नंबर दो पर नंबर तीन पर शिव ठाकरे है नंबर फोर पर अरचना गौतम है और नंबर फाइव पर शालेन भनोत है चली यह तो और मेक्स के बात रही लेकिन मेरी जो सिचुएशन्स सॉरी मेरी जो इसमें रैंकिंग है वो बहुत जादा उलट फिर है अगर मैं टॉप फाइव की बात क पूजिशन पर मैं भी कही नगें एकरी करूँगा कि शालीन भनोट फिफ्त नंबर पर होने चाहिए फोर्थ नंबर पर मैं जरूर एकरी करूँगा कि अर्चना गौतम हमें फोर्थ पोजिशन पर दिखाई देती है लेकिन अगर इसके बाद अगर हम बात करें फिर्स्ट सेकंड और थर्ड पोजिशन की तो और मैक्स के हिसाब से मोस्ट पॉपलर कंटेस्टेंट की लिस्ट में वो प्रियंका को नंबर वन रखते हैं इसमें डाउट कुछ भी नहीं है कि प्रियंका ने बिग बॉस 16 की जो गेम खेली है वो धमाकेदार खेली है उन्होंने एक से बढ़कर एक आप कह सकते हैं जगडे भी किये हैं टास्क भी किये हैं उनकी थोड़ी सी जो साइड कमजोर रही है बिग बॉस के इस घर में वो रही है उनकी एक जुट जो खड़े रहते हैं ना दोस्त का दोस्त जो बिग बॉस में लोग देखना पसंद करते हैं कि दोस्त का दोस्त है यह तो मेरे साथ खड़ा रहता है वो कहीं नहीं प्रेंका का नहीं देखने को मिला और वही कमी हमें अर्चना में भी दिखाई दी अर्चना की एक और कमी दिखाई दी कि अर्चना ऐसे तुचे-चुचे टॉपिक्स पे भी लड़ लेती थी ऐसे तुचे-चुचे टॉपिस को बड़ा बनाती थी जो की जरूत नहीं थी नंबर दो की वो खुन्दा स्पोट लेती थी शालिन का 5th position पर शालिन इसलिए है कि वी शालिन पूरी गेम ही फेक बन करके खेली है अब वो कहते हैं कि मैं proud करता हूँ मैं तो actor हूँ मैं वो हूँ शायद वो समझना नहीं चाहते कि उनको audience क्या बताना चाहती है उनको audience बताना चाहती है कि तुम actor हो ये तो चलो proud feel करो लेकिन तुमने गेम फेक खेली है वो मत proud करो अब बात करते हैं प्रेंका की तो प्रेंका की जैसे मैंने कहाँ बहुत सारी खूबिया है जिस mind blowing उनका concentration जो प्रेंका की है न किसी भी चीज़ को लेकर के वो सबर्दस्त है अगर प्रेंका को कुछ काम करवाना है तो करवाना है उनका मुकाबला मुझे लगता है इस मामले में सिर्फ एक ही कर सकता है वो है शिव ठाकरे को भी mind में जो उने करवाना है काम वो उने करवाना है अच्छा है जो मर्जी हो जाए वही प्रेंका का थोड़ा सा negative side जाता है उनके behavior पे जिस तरह से वो बात करती है जिस तरह से वो थोड़ा सा चीड़ जाती है एक गुसा होता है जो अलग होता है जो सभी को आता है एक होता है जो की काफी कम लोग होते हैं तो चीड़ते हैं या किसी दूसरे से लेकिन प्रियंका थोड़ी सी चिड़ भी जाती थी बीच पे तो मुझे लगता है वो कहीं ना कि लोगों को उतना ज्यादा उनका पसंद नहीं आया है इसलिए मैं प्रियंका को जो है वो थार्ड पोजिशन पर रखूंगा यह फिर्स्टटव से लिए अभी भी मैं यहिए कöm गा कि कि मेरी प्रेफरेंज बिक बॉस्स में कॉंट्रोवरसिय को लेकर करके कभी नहीं होते आफ्कॉस बिक बॉस्स में वीनर वहीं बनता है जो ज्यादा कॉंट्रोवर्सिस से जुड़ा हो मेरे लिए बिग बोस में विनर वो बनना चाहिए जो की रियल रहा हो जिसकी डिसीजन में क्लियर्टी हो जो की लास तक आते आते तक जो है अपनी बातों पर डड़ा रहा हो कहिना कि मुझे लगता है कि वो बंदा जो है जो औरो जीतना डिसर्व करता है अब यहां पर नंबर वन और नंबर टू कि अगर पोजिशन की बात करें तो मेरा कुछ मानना यह है कि अगर हम शीव ठाकरे को देखें उनकी पूरी की पूरी गेम देखें स्टार्टिंग से एंड तक तो जहां पर मुझे भी नोटिस हुआ है कि क खोड़े से ओवर चले गए हैं लेकिन शीव ठाकरे की ज्यादतर साइड अच्छी ही है क्योंकि शीव ठाकरे एक सुल्चे हुए खिलाडी है वह जित तरह से अपना हार्ट पे और रखते हैं कि एम खेलते हैं वह लोगों को बहुत जाधा पसंद आता है शीव ठाकरे जिस को घर के अंदर लीटर्शिप क्वाल्टी रखते हैं दोस्तों को एक साथ इकठा रखते हैं वह जबरदस्त है लेकिन मुझे लगता है कि यह सारी चीज़े हैं यह कहीना कहीं एक वीनर खिलाडी में होनी चाहिए जो कि शीव ठाकरे में है लेकिन फिर मैं शीव ठाकरे को इस समय नंबर टू पर रखना चाहूंगा अब यहां पर मैं यह नहीं कहा सकता कि शीव ठाकरे विनर नहीं बन सकते शीव ठाकरे में विनर बनने के पूरे पूरे चांसिस है और मैं यह भी नहीं कहा सकता कि शीव ठाकरे विनर नहीं बनेगे मुझे लगता है कि एमसी स्ट जाया उनका दोस्त हो पीट पीछे भी वह बिल्कुल ऐसे ही दिखे हैं पूरी के पूरी यह में उन्होंने पहले कहा कि जगड़ा करना होता मेरे को सिर्फ टीवी में ही दिखना होता तो मैं दिख जाता उन्होंने एक एग्जमपल भी दिया था कि मैं जगड़ा इस बात पर भी कर सकता हूं कि यहां पर यह कप क्यों रखाया चाहेगा मेरे हां पैर में लग जाता यह प्तुमिरा पैर टूड़ जाता इस तरह से जगड़े बना सकता हूं जिसतर से अर्चन और प्र्यंका बनाती है कि मुझे सिर्फ पॉपलर नहीं होना है यह कहना कि एक ग्रेट उ रही हो नेगटिव दिख रही हो दोनों को पता है कि सिर्फ दिखना इंपॉर्टर नहीं है आप किस तरह से दिख रहे हो यह जाथ आपर्डन्ट है करे ना कहीं लास्ट तक बना रहा एम जशे टाकरे में जो कि एक पॉस्टिफ बात मुझे लगी और लास तक आते तक एमस्टेन ने दोस्तियां भी निवाई मोली एम्सी स्टैन ने लास्ट में गेम भी अच्छी खेली और अगर हम बात करें तो जहरूर एम्सी स्टैन में भी कुछ कम लिधी कि एम्सी स्टैन की जो एक फनी साइड थी न वह हमें जाधा नहीं तो जासे अब दू के साहाथ जैसे कि और लोकों के साथ निवरीत के साथ वो सब चीजे MC stand की कुछ खास नहीं दिखी लेकिन MC stand मैंने वही कहा ना कि मैं क्या kontroverses कितनी होती है इससे मैं judge नहीं करता विनर मैं judge करता हूं कि लास्तक बंदा कितना प्योर रहा है कितना अपने शब्दों पे stand रहा है खड़ा रहा और बिग बॉस में अपने शब्दों पे लास्तक टीके रहना ही सबसे मुश्किल है चाहे वह आप चुप रहो चाहे आप लगातार बोलो चाहे कुछ भी करो अगर आप लास्तक टीके हो प्योर रहे हो आपको अपना पिछली गल्दी रखने के लिए अगला एक और जूट ना बोलना पड़ा हो अगर आप उस तरक गेम केल सकते हो बिग बॉस में अपना माइट कंसेंट्रेशन में रख सकते हो तो मुझे लगता है कि विनर बनने के आप लायक हो निम्रित को निम्रित अक्रीज यहां पर होती तो मैं निम्र कि हजार गुना जादर रिजर्व करती थी मुझे लगता जो शालीन से अर्चना से और कहीना कहीं प्रेंका के असपास मुझे वह लगती थी लेकिन अफकॉस अब यहां पर नहीं है लेकिन चलिए आप क्या सहमत है लिस्ट से आपको क्या लगता है कि मेरे लिए तो दोनों सब्सक्राइब करें मिलते नेक्स वडियो में धन्यवाद